एक बार फिर से आपका बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं Bharat Live पर। और जो खबरें लगातार आपने देखा होगा कि पिछले एक सप्ताह से जिस दिन चुनाव परिणाम आया 16 तारीख को बोचहा का, उसके ठीक पहले 24 सीटों के जो एमएलसी के चुनाव थे उसके परिणाम आए थे और इन परिणामों ने कहीं ना कहीं एनडीए के भीतर घमासान मचा के रखा है। पहली बार ऐसा देखने को मिला है लंबे समय के बाद। हालांकि 2020 के चुनाव में भी ये बातें देखने को मिली थी कि एनडीए पर तेजस्वी यादव भारी पड़े थे, लेकिन सरकार नहीं बना पाए थे। हालांकि इन जीत हार से सरकार पर कोई असर नहीं पड़ना है और न तेजस्वी यादव सरकार बनाने जा रहे हैं, बल्कि इस जीत हार से एक बात तो साफ नजर आई है कि 17 साल से नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी जिस Bihar पर शासन कर रहे हैं, उस Bihar की जनता ने उन्हें पूरी तरह से नकार दिया है। चाहे वो एमएलसी के 24 सीटों के चुनाव हों या फिर बोचहा में जो चुनाव परिणाम आया और करारी हार के बाद भारतीय जनता पार्टी मंथन और रिवाइवल के दौर में चल रही है। हम लगातार आपको खबरों के माध्यम से बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी उस तिनके को खोज रही है जिसके सहारे वो बैतरणी पार करे। भारतीय जनता पार्टी दो नावों पर सवार है। पहली तो ये कि नीतीश कुमार के साथ आगे कंटिन्यू करना है या नहीं करना है, अपना मुख्यमंत्री बनाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के भीतर मंथन का दौर चल रहा है। वहीं इन सब बातों के बीच में एक बार फिर से सुशील मोदी का फ्रेम में आना, गिरिराज सिंह का एक्शन में आना, ये बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी कुछ तो है जो भीतर भीतर कर रही है। और इन्हीं सब बातों को लेकर के अब सुशील मोदी पूरी तरह से एक्शन में आ गए हैं। सुशील मोदी ने बहुत ही संतुलित तरीके से अपनी बातें रखी है और आप जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के Bihar में संकट मोचन के रूप में सुशील मोदी लंबे समय तक रहे हैं। 2020 में अचानक से Bihar में जो भारतीय जनता पार्टी के भीतर घमासान मचा हुआ था, सुशील मोदी को कहा जा रहा था कि वो अपना अलग एक पैरेलल राजनीति चलाते हैं, पैरेलल पार्टी चलाते हैं, उनके साथ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नीतीश कुमार के बहुत करीबी हैं और यही कारण है कि भारतीय जनता पार्टी को आगे बढ़ने का मौका नहीं मिल रहा है। लेकिन 2020 के चुनाव परिणाम के बाद सुशील मोदी को और नीतीश कुमार को अलग-अलग कर दिया गया था। जहां सुशील मोदी को केंद्र की राजनीति में भेज दिया गया था, वहीं सुशील मोदी के जगह पर कई लोगों को, दो-दो लोगों को उप मुख्यमंत्री बनाया गया था और एक बिल्कुल नई टीम बनाई गई थी। आपको पता होगा कि 2020 के चुनाव परिणाम के बाद मंत्रिमंडल का भी स्वरूप बदला था और बहुत पुराने मजे हुए जो राजनीतिज्ञ थे उन सारे लोगों को किनारे बैठा दिया गया था, मार्गदर्शक मंडल में उन्हें डाल दिया गया था और नए-नए लोगों को मौका दिया गया था। कहा जाता था कि ये सब सुशील मोदी से कहीं ना कहीं प्रभावित हैं। ऐसी स्थिति में इन सारे लोगों को किनारा करके भारतीय जनता पार्टी ने एक नया समीकरण गढ़ा था, लेकिन इस समीकरण का फायदा मिलने के अलावे घाटा ही होता जा रहा है। जहां एक तरफ दो सीटों पे जो उपचुनाव हुए थे, तारापुर और कुशेश्वर स्थान, उसमें नीतीश कुमार ने तो बाजी मार ली, लेकिन बोचहा में भारतीय जनता पार्टी का बुरी तरह से पीटना इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि कुछ तो है जिसकी कमी रह गई है और भारतीय जनता पार्टी को उस पर पूरा मंथन करना होगा। वर्तमान जो परिस्थिति में जिन लोगों के हाथ में कमान दी गई है उनमें ऐसी क्षमता नहीं है कि वो भारतीय जनता पार्टी को फिर से एक मजबूत स्तंभ के रूप में ला सकें।
2020 में जो चुनाव परिणाम हुए थे उसकी पुनरावृत्ति नहीं हो पाई और कहीं ना कहीं मामला उलटता नजर आ रहा है। ऐसी स्थिति में सुशील मोदी के हाथ में कमान देकर के भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर से अपना पुराना जो है गेम प्लान शुरू कर दिया। और इसी गेम प्लान का एक हिस्सा आपको नजर आ रहा होगा कि कहीं ना कहीं गिरिराज सिंह भी एक्शन में है और वो हिंदुत्व वाला एजेंडा से लेकर के जितनी भी बातें आपको नजर आ रही होंगी वो सारी बातों को वो दोहरा रहे हैं और लगातार दोहरा रहे हैं। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार के साथ सामंजस्य बिठाना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन इन सब के लिए सुशील मोदी सबसे मुफीद व्यक्ति हैं। सुशील मोदी ने, अ, सोशल मीडिया पर एक पोस्ट को लिखा है जिस पोस्ट से बहुत सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाती हैं कि आखिर कमियां कहां रह गई हैं और उनके कहने का मतलब जो जदयू के नेता कह रहे हैं बिल्कुल उससे मेल खाता है। जदयू के नेताओं का कहना है कि कहीं ना कहीं सामंजस्य का अभाव था, हमने मेहनत तो किया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की अपनी नीतियां जो हैं, जिस नए दौर में भारतीय जनता पार्टी प्रवेश कर गई है, उसने उसके हार का सबसे बड़ा जिम्मेवारी और कारण पैदा किया है। इन्हीं बातों को लेकर के सुशील मोदी ने जो कहा है कि बोचहा विधानसभा क्षेत्र की एक एक पंचायत में एनडीए विधायक मंत्री ने जन जनसंपर्क किया और पूरी ताकत लगाई, लेकिन फिर भी यहां हम आपको रोकते हैं। फिर अगला जो बात उन्होंने लिखा है, इस सारे सवालों का जवाब आपको जब हम पूरी बात उनकी रख देंगे तो आपको मिल जाएगा। सरकार ने भी सभी वर्गों के विकास के लिए काम किए और सबका विश्वास जीतने की कोशिश की, फिर भी, इस फिर भी को याद रखिएगा। आगे वो लिखते हैं कि इसके बाद भी एनडीए के मजबूत जनाधार, अति पिछड़ा वर्ग और सवर्ण समाज के एक वर्ग का वोट खिसक जाना अप्रत्याशित था, फिर भी, यानी आप समझ रहे हैं कि सुशील मोदी क्या बातें कह रहे हैं और जो बातें जदयू कह रही है उसको कितना ज्यादा ही वेरीफाई कर रहे हैं। आगे वो लिखते हैं इसके पीछे क्या नाराजगी थी, इस पर एनडीए अवश्य मंथन करेगा। इस फिर भी को हम आपको बता देते हैं कि फिर भी का मतलब था कि कहीं ना कहीं वो कमी रह गई, सामंजस्य की कमी रह गई और बार बार नीतीश कुमार पर हमला करना भारतीय जनता पार्टी का यह कहना कि नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटा करके अपने बैठ जाएंगे या नीतीश कुमार को केंद्र की राजनीति में भेजेंगे, ये सारी बातें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। और एक खास समाज, एक खास वर्ग को नज़रअंदाज करना सिर्फ हिंदुत्व के एजेंडे पर Bihar में आप अपनी राजनीतिक विषाद नहीं बिछा सकते और ना इस बिसात पर चेकमेट कर सकते हैं। सत्ता में आने के लिए नीतीश कुमार और लालू प्रसाद जैसा आपको जमीन पे उतरना होगा और हर लोगों की बातें समझनी होगी। शायद सुशील मोदी नीतीश कुमार के साथ रह करके और लालू प्रसाद के साथ शुरुआती दौर में रह करके ये बात समझ चुके थे और यही कारण था कि नीतीश कुमार और लालू प्रसाद दोनों को जानने वाले सुशील मोदी हमेशा भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में रखे हैं।
2015 में हार जाने के बाद भी सुशील मोदी ही वो शख्स थे जिन्होंने वापसी कराया था भारतीय जनता पार्टी का। अब एक बार फिर से जब स्थितियां भारतीय जनता पार्टी के विपरीत हो रही हैं तो सुशील मोदी के हाथ में कमान देना इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से बैकफुट पर है और Bihar में बड़े राजनीतिक समीकरण गढ़े गए हैं जिससे डर गई है भारतीय जनता पार्टी। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी हैं। नमस्कार। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।